All is well to everyone. मैं माननीय उप मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से और माननीय उप मुख्यमंत्री tejashwiyadav से एक आग्रह करना चाहता हूँ कि अभी आप हर जगह पे परमानेंट बहाली निकाल रहे हैं। ठीक है, आप गेस्ट वाले एम्प्लॉय को निकाल के आप परमानेंट ला रहे हैं, ये अच्छी बात है, अच्छी पहल है आपकी, आप परमानेंट रोज़गार दे रहे हैं। मगर मेरा एक मांग है, एक्चुअली मैं सेंटिमेंटली थोड़ा कनेक्ट हूँ डिसेबल लोगों से, कोई जो डिसेबल भी, कोई भी डिसेबल आपके गवर्नमेंट ऑफिसेस में काम कर रहे हैं, डिसेबिलिटी के किसी भी तरह के डिसेबिलिटी के लोग काम कर रहे हैं एज ए गेस्ट या फिर संविदा पे, तो हमारे रिक्वेस्ट है आप इनको रिटेन करें, इनको ऑफिस से बाहर ना करें। ये कहाँ जाएंगे इस टाइम जीवन के ऐसे वक्त पे जहाँ उसकी खर्च बढ़ चुके हैं, फैमिली हो चुकी है, बच्चे हो चुके हैं, वो डिसेबल लोग कहाँ जाएंगे। तो डिसेबल लोगों की नौकरी को रिटेन भी एक आप गेस्ट वालों को निकाल रहे हैं तो कोई बात नहीं, निकालिए, मगर डिसेबल लोगों को रिटेन करिए, रखिए उनको, किसी तरह से कंटिन्यू करिए, किसी भी तरह उनको एज ए गेस्ट ही आप कंटिन्यू करें, मगर उनको निकालें नहीं। Thank you. मैं चाहता हूं कि नीतीश कुमार जी इस, इस तरह की बातों को बड़ी अच्छी तरह से ध्यान देते हैं, बहुत दबे कुचले लोगों के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं, काम करते हैं। मैं इस बात के लिए भी धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने हर तीस डिस्ट्रिक्ट में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक इंजीनियरिंग कॉलेज दिए, दो दो पॉलीटेक्निक, दो दो आईटीआई दिए। ये मैं बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूं कि एजुकेशन की मैं उनका काम को कभी भी भूला नहीं जाएगा, हमेशा याद किया जाएगा। बिहार की हिस्ट्री में नीतीश कुमार जी आपने अपना नाम दर्ज कर दिया है और हमेशा आपको एजुकेशन के रिफॉर्मर के तौर पे बिहार में नाम माना जाएगा। एक्शन है और मैं चाहता हूं कि ये अच्छी जीवन जिए। और प्रूफ के तौर पे मैं बता रहा हूं कि मैं जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो मेरे हॉस्टल में तीन चार ब्लाइंड लोग थे और हमेशा मैं उन ब्लाइंडों से कनेक्टेड रहा। मगर 2008 में जब मैंने यूनिवर्सिटी छोड़ा और फिर वो लोग भी अपनी अपनी जगह चले गए तो कांटेक्ट हम लोग का ब्रेक हो गया। ब्लाइंड होने की वजह से शायद उनको दोबारा वो ट्रेस नहीं कर पाए, आ, मेरे कांटेक्ट को। और मैंने हमेशा कोशिश किया, 2008 से ही कोशिश किया, मगर किसी का अता पता नहीं चला। मुझे जहाँ तक पता चला था कि हमारा नीलकंठ यादव जो था, झारखंड का, रांची का, आ, जो मेरे बहुत नियर देयर रहते थे, और आ, ऐसे ही कई कुछ ब्लाइंड है जिसका मैं नाम लूँगा और जिसके बारे में कुछ आ, जो हिडन बात है उससे वो ब्लाइंड अगर कभी सुनेगा मेरी बात को तो ज़रूर पहचानेगा और मुझे कांटेक्ट करे या मेरे कमेंट में अपना कांटेक्ट नंबर दे मुझे, मैं उससे बात करना चाहता हूँ, मिलना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ वो लोग किस हाल में है। तो रही बात, हम नीलकंठ यादव ब्लाइंड थे हमारे हॉस्टल में, तो उससे ज़्यादा अफेक्शन था। एक तरुण बंसल था और एक प्रताप था और तीन, दो तीन और थे जिनका नाम मैं बिल्कुल भूल गया हूँ थोड़ा सा। वो मेरे बहुत ज़्यादा करीब नहीं थे, थे मगर मगर हमेशा कभी लाना ले जाना होता था, तो मुझे कोई बैड फील नहीं होता था इनको जब भी मैं कहीं लाता ले जाता था, मुझे अच्छा लगता था कि मैं किसी का हेल्प कर रहा हूँ, मदद कर रहा हूँ। तो आज एक एक हिडन बात इन लोगों का बताएंगे और नीलकंठ यादव शायद इस बात से मुझे पहचान जाएगा। एक सवाल करेंगे नीलकंठ यादव से कि भाई आजकल सेटिंग के साथ हो या फिटिंग के साथ हो, तो नीलकंठ शायद सेटिंग फिटिंग से पता चल जाएगा इनको। अच्छा, तरुण बंसल, तुम्हारी दो बातें हाँ मुझे हमेशा याद दिलाता है तुमको। एक तो ये कि जब राइट वाला सिचुएशन हो गया था आ, आ, अपने यूनिवर्सिटी के बगल में, तो तुम्हारे अब्बा जो प्रोफेसर थे आगरा यूनिवर्सिटी के और तुम रहने वाले थे आ, मथुरा के, तो मैं तुमको मथुरा छोड़ने गया था और तभी तुम्हारी बहन से इंटरेक्शन हुई थी। तो मैंने कहा था कि इनकी शादी करा दो, तो फिर हमारा डंडा करवाए थे तुमने अच्छे से। हाँ, अब्बू से डंडा करवाए थे, तो तुम्हें याद होगा। अब तुम्हारी शादी हो गई होगी, अगर हो गई होगी तो मुझे कांटेक्ट करना या अपना कांटेक्ट नंबर मेरे कमेंट में छोड़ देना। और तुम्हारा एक और बात जो हिडन है, जो किसी को पता नहीं, तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ सिर्फ मुझे मालूम था। तुम फॉर्म पूरा कहीं भी भरते थे मगर डेट ऑफ बर्थ हमसे ही भरवाते थे, क्योंकि तुम <laughs> कुछ मैजिक था, कुछ वजह थी जिसकी वजह से तुमने हमसे कसम खिलवा के अपना डेट ऑफ बर्थ बोले थे। तो हमने भी तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ किसी से डिस्क्लोज नहीं किया, हमेशा उसको छुपा के रखा। और रही बात प्रताप के बारे में, बहुत ज़्यादा बात नहीं मालूम याद है। प्रताप कहाँ है, पूरा नाम शायद प्रताप सिंह था उनका, और वो आगरा का रहने वाला था प्रताप। तो ये तीनों ब्लाइंड जो है मेरे नियर देयर रहते थे। आज कहीं भी हो तो मुझे कमेंट में अपना कांटेक्ट नंबर ज़रूर छोड़ो। Thank you, thank you. ठीक।